सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल yadav dairy farm पे। मैं आपका अपना Manjeet yadav आज फिर से एक काफ़ी शानदार जोटी लेके हाजिर हूं। इसके बारे में डिटेल से बताएंगे, वीडियो को लास्ट तक देखें क्योंकि संपूर्ण जो डिटेल है वो वीडियो में लास्ट तक पशुधन के बारे में जानकारी दी जाती है। प्रयास कम टाइम में ज़्यादा जानकारी देने का रहता है। तो आज जो भाई कवरेज देख पा रहे हैं, मैं बताना चाहूँगा आज की वीडियो हम लेके आ रहे हैं yadav dairy farm से। yadav dairy farm रूटीन से पशु दिखाने और हमारा खुद का भी सेल परचेज का काम है। हमारे पास आपको हर टाइम चार पांच पशु अच्छी क्वालिटी के, अच्छी मिल्क लाइन के मिलेंगे। तो आ, हमारा एड्रेस है वो कंफर्म करवा देना चाहता हूँ। गांव Khera thru, District.Jhajjar, Haryana से वीडियो लेके आ रहे हैं। प्रेजेंट में झज्जर में जो काफ़ी अच्छी मिल्क लाइन के पशु बारंबार वीडियोस में देखने को मिल रहे हैं, तो आज एक सेकंड Timer झोटी लेके फिर से हाजिर हैं। आज की वीडियो में जो कवरेज में हम आप दिखा रहे हैं फार्म, वो हम अपने खुद के फार्म से वीडियो लेके आ रहे हैं। हमारा फार्म रेवाड़ी, नारनौल, रोहतक और भिवानी से लगभग 50 से 55 किलोमीटर की दूरी पे है। आज आप भाइयों के समक्ष फिर से एक दूसरे ब्यात की जोटी लेके हाजिर है। काफ़ी पशुपालकों की डिमांड रहती है कि हमें जो घर पीने के लिए पशु चाहिए, क्योंकि व्यापार में और शौकीनी तौर पे पशुपालक अलग होते हैं, लेकिन एक आम रोज़मर्रा रूटीन से जो दूध बेचने या दूध पीने के लिए पशु लेते हैं, तो मैं कहूँगा एक परफेक्ट जो पशुधन है वो आज लेके हाजिर है। दूसरे ब्यात की जोटी लगभग आज 11-12 दिन बच्चा दिए हो चुके हैं और दूध 16 लीटर होगा, लेकिन हम 15 लीटर वो बता रहे हैं जो किसी भी टाइम कोई भी भाई आके देख के जांच के ले सकता है। चुआई और के मामले में हम कहेंगे कोई जोड़ नहीं जोटी का, बिल्कुल फोली चुआई, टाइट अडर पैर के बीच का। और मैं कहूँगा जो दूध है वो आज 16 है, लेकिन फिर से बताना चाहूँगा 15 हम रेकमेंड कर रहे हैं। पहले ब्यात में इसने जब काविंग की तो एक आम बिल्कुल साधारण केयर में रूटीन से इसने लगभग चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह किलो दूध निकाल रखा है। दूसरी बार काविंग कर रखी है, साथ में मेल काफ है और पीठ की चौड़ाई, आर्डर की क्वालिटी आप देख सकते हैं, थनों की क्वालिटी रही। चुआई, चुआई की फुल गारंटी है, इतनी फुल्ली सॉफ्ट चुआई है, जिस भाई को चुआई नहीं भी करनी आती वो आराम से अगर दो चार दिन निकाले तो वो सीख भी सकता है। बिल्कुल छोटा सींग, शरीर पे जमता हुआ, गठीले शरीर की, काफ़ी चौड़े पीठ पुट्ठे की। और जो लगभग अगाड़ी है अभी डेढ़ से दो के बीच में अगाड़ी अभी जोटी निकाल रही है।
धीरे धीरे जब सेट होगी, उम्मीद ये है और भी दूध बढ़ाएगी। लेकिन एक मैं कहूँगा जो आम रूटीन से दूध निकालने वाली जिस पशुपालक से हमने ली है, उसका कहना है कि ये जब प्रेग्नेंट होती है उसके बाद में रेगुलर दूध दिया इसने, काफ़ी लंबे टाइम, खाने पीने में भी काफ़ी अच्छी है। बाकी आप भाइयों के समक्ष है, जो भी दूध निकालती है, हम पहले रेकमेंड नहीं करते कि अठारह बीस देगी, लेकिन जो भी देती है वो आपके समक्ष निकलवाते हैं। तो कोई भी पशुपालक जो खरीदना चाहता है, लगभग रेट हम किसी भी वीडियो में अपने फार्म पे ओपन नहीं करते, लेकिन एक ऐसे रेट में जोटी देंगे कि शायद वीडियो देखने वाले व्यापारिक वर्ग के भाई हैं वो भी सोचें कि इतने जायज़ रेटों का पशुधन, क्योंकि बारंबार वीडियोज़ में आज पशुधन काफ़ी महंगा हो चुका है और हमारा प्रयास रहता है कि अगर हम खरीद अच्छे भाव में करेंगे तो बिक्री ऑटोमेटिकली दो पैसे की इनकम भी होती है और एक पशुपालक के बजट में भी पशु रहता है। तो साफ़ सुथरा कोई अनबैलेंस नहीं, ऑर्डर में चुआई पीठ पुट्ठा आप देख सकते हैं। दूसरे ब्यांत की जोटी बिक्री के लिए उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए मेरा मोबाइल नंबर है वो रेगुलर स्क्रीन पे चल रहा है। ऑल ओवर इंडिया लगभग ट्रांसपोर्टेशन है हमारे पास अवेलेबल है। तो आप भाइयों को ये पशुधन कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना। बाकी हम कहेंगे एक जायज़ भाव में घर रखने के लिए जो पशुधन तलाशते हैं, चौदह पंद्रह सोलह किलो दूध की जोटी काफ़ी अच्छी। वीडियो के लास्ट में जो हम इसका मेल काफ है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। सभी भाई जुड़े, अपना कीमती टाइम दिया, सभी को मेरी तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम।